Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बड़ौदा टी ट्वेंटी चैलेंज की, जो कि मैच होगा यहाँ पर स्टेलियंस वर्सेस चैलेंजर के बीच में। तो दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेंगे, दोनों ही टीम के प्लेयर्स का एनालिसिस कर लेंगे, प्लस पिच रिपोर्ट के बारे में अच्छे से जान लेंगे, प्लस आपको बता देंगे हम यहाँ पर कि कौन से प्लेयर को आप लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हो, कौन से प्लेयर को आप लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हो, प्लस आपके लिए safe captainship vice captainship choice कौन सी होने वाली है, plus risky captainship vice captainship कौन सी होने वाले, सारे प्लेयर्स के बारे में हम लोग यहाँ से चर्चा कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तमतमाती हुई ठंडी में फैंटेसी का मजा लेते हैं, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो ये मैच दोपहर में एक बजे ओलंपिक क्रिकेट ग्राउंड में वडोदरा में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो क्लीन वेदर रहने वाला है, बारिश का कोई भी चांसेस नहीं रहने वाला है। बात करूँ यहाँ पर पिच की तो खास तौर पे स्पिनर्स को मदद मिल रही है, स्पिनर को यहाँ पर मदद मिल रही है, बैट्समैन को थोड़ी बहुत मदद मिलेगी, लेकिन कैसे ना उनको ना टिक के खेलना पड़ेगा, उनको नज़रें टिका के खेलना पड़ेगा और क्रीज पे थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करेंगे तभी एक बड़ा स्कोर कर सकते हैं। एवरेज स्कोर की मानो तो आपको 120 रन के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखेगा, लेकिन लेकिन अगर टाइम स्पेंड करते हैं, जैसे कि आज की मैच में आपने देखा था कि दोनों ही ओपनर्स ने और अच्छा खासा टाइम वक्त किया और यहाँ पर जैसे रोहित रोहित ठाकुर ने आके वहाँ पर एक बड़ा स्कोर कर दिया था। तो बैट्समैन बॉल को अच्छे से समझ के खेलेगा तो एक बड़ा स्कोर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इवन 179 या 180 तक भी स्कोर हो सकता है, क्योंकि ऐसे तो माने तो यहाँ पर बैटिंग पिच है, लेकिन स्पिनर को बैट्समैन खेल नहीं पा रही, वही वहीं पर दिक्कत आ रही है और थोड़ा सा स्लो पिच पिच होता जा रहा है, क्योंकि क्योंकि सारे मैच यही वेन्यू पर होने वाले हैं, तो दिन ब दिन आपको पिच थोड़ा सा स्लो होता हुआ दिखेगा और बॉलर्स अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं, तो खासतौर पर स्पिनर्स को हेल्प मिल सकती है। तो चलिए अभी दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel को ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पर ही आपको फैंटेसी से जुड़ी हर खबर मिलती रहेगी। हमारी स्मॉल लीग की फाइनल टीम भी आपको वहीं पर ही मिलेगी और जिन जिन प्लेयर का हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करते हैं, अगर वो प्लेयर्स आउट ऑफ टीम यानी कि जो बेंच बेंच से जो प्लेयर्स खेलता है ना, वो प्लेयर को अगर टीम में जगह मिलती है तो उनके स्टेट्स हम फाइनल आपको टेलीग्राम में ही प्रोवाइड करते हैं। तो इसके लिए आपको बोलता हूँ कि टेलीग्राम में आपको जुड़ना अनिवार्य है। टीम स्टेलियन की बात करो तो तीन मैच के लिए जहाँ पर पहली दोनों ही मैच हार गई थी, लेकिन लास्ट वाला मैच वो तगड़ा जीत के आई है। बहुत ज़बरदस्त बैटिंग किया था। सिंगल हैंडली बात करो तो यहाँ पर रोहित ठाकुर ने और काफ़ी अच्छा स्कोर किया था वहाँ पर और अपनी टीम को एक मजबूत पोजीशन में ला के खड़ी कर दी और वही बेनिफिट हुआ टीम को और ये मैच वो जीत के आई थी। रोहन पटेल आपको यहाँ पर ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, जहाँ पर तीनों मैच में 21 रन किए, 40 रन किए, 29 रन किए, तो तीनों ही मैच में अच्छा स्कोर करते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी ओवरऑल देखने के लिए जाए तो 17 मैच खेले हुए जहाँ पर 346 रन किए, साथ में एक विकेट भी लिया हुआ है। वैसे राइट हैंड बैटिंग करवा लेते हैं कभी-कभी, पार्ट टाइम आपको राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी भी करवा सकते हैं। यहाँ से बात करें रोहित ठाकुर की तो लास्ट मैच में ओपनिंग करवाई थी, पहली मैच में सत्रह रन किए, दूसरी मैच में एट रन किए, लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो बहुत ज़बरदस्त मार रहे थे यार, सेवेंटी सिक्स रन किए थे और बंदे ने एक भी बॉल ऐसा नहीं होगा कि जिसको बाउंड्री के बाहर पहुंचाने के लिए ट्राई ना किया हो, हर बॉल को मार रहा था। बंदे ने सिक्सर मारी है, छः या सात सिक्सर लगाई हुई है। तो आप देख सकते हो कि वहीं से आप इसके प्लेयर के बारे में आप जान सकते हो। जैसे मैंने पहले पहले ही बोला आपको कि पिच स्लो है, लेकिन अगर बैट्समैन सही से खेलता है ना, नज़रें टिका के खेलता है या बेखौफ होके होके खेलता है ना, तो ये चीज़ होती है, एक बड़ा स्कोर भी आपको देखने को मिल सकता है। ओवरऑल वो ओवरऑल 83 मैच खेले हुए जहाँ पर दो हज़ार एक सौ तिरालीस रन है, साथ में पाँच विकेट भी हासिल किए हुए हैं। ऐसे राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी भी करवा लेते हैं, लेकिन पार्ट टाइम गेंद गेंदबाजी करवा लेते हैं। अभी तीनों मैचों में एक भी बार उन्होंने गेंदबाजी करवाई नहीं है। हिमेश पटेल की बात करें तो पहले मैच में हमको निराश किया, जीरो पे आउट हो गए थे। लास्ट मैच की बात करें तो बीस रन किए थे। बात करें तो ओवरऑल की 58 मैच खेले हुए जहाँ पर सात सौ तिरालीस रन है, साथ में सात विकेट भी हासिल किए हुए हैं। यहाँ से बात करें हम हर्ष कतरमल की, तो ये भी हर एक मैच में बंदा ओवर्स करवा रहा है, पूरी ओवर्स करवा रहा है। पहली मैच में बारह रन किए थे और लास्ट मैच में मैच में भी बारह रन किए, और जहाँ पर दूसरी मैच की बात करूँ तो वहाँ पर एक विकेट भी लिया था। तो ओवर्स करवा रहा है लेकिन विकेट अभी तक एक भी नहीं मिला है, यानी कि चांसेस है उसके पास विकेट लेने का। बाकी बात करो तो जनता इनको लेके नहीं जाएगी। आप अगर मौका देना चाहो तो उनको अपनी टीम में मौका दे सकते हो। ओवर्स पूरी करवा रहा है, कभी ना कभी आपको विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि ओवरऑल आप देख लो 69 मैच खेले हुए जहाँ पर सात सौ निन्यानवे रन है, करीब 800 रन ही है, और विकेट की बात करें तो 80 विकेट भी लिए हुए हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm off break bowling करवा लेते हैं, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस करने की उनके ऊपर एक होप है और एक एक्सपेक्टेशन हम, हम उनके ऊपर रख सकते हैं कि अच्छा स्कोर करके आपको दे सकते हैं। यश रमी की बात करूँ तो पहली मैच में बहुत ज़बरदस्त स्कोर किया था, छब्बीस रन किए थे। दूसरी मैच की बात करूँ तो आठ रन बनाए और लास्ट मैच की बात करूँ तो तेरह रन का स्कोर किया था। ओवरऑल देखने के लिए जाए तो छः मैच खेले हुए जहाँ पर सिक्सटी वन रन किए हुए हैं। मालव पटेल आपको एक सौ सत्रह रन मैच खेले हुए जहाँ पर दो हज़ार नौ सौ पचास रन है, साथ में चौदह विकेट भी लिए हुए हैं। दोनों ही मैच में ओपनिंग करवाई थी, उन्नीस और तेईस किया था, लेकिन आज कैसा हुआ ना कि दोनों ही जो ओपनर्स थे ना, आज वो ओपनिंग नहीं गए थे, आज शायद वो वन डाउन आने वाले थे, लेकिन दोनों ही ओपनर्स ने बहुत धाकड़ बल्लेबाजी की और वहाँ से एक बड़ा स्कोर जाता हुआ दिखा। तो टीम ने क्या किया ना कि जो हिटिंग कर रहा है, जो बैट्समैन, जो बैट्समैन हो या बॉलर से हिटिंग कर रहा है, उनको ऊपर ऊपर प्रमोट किया था कि बस आके मारते जाओ, एक दो छक्का लग जाए, एक दो चौका लग जाए, बहुत है। तो इसके लिए मालव पटेल खुद बैटिंग करने के लिए नहीं आए थे और वहाँ पर आगे जो भी हिटिंग कर रहा था उन बैट्समैन को भेजा था। तो इसके लिए आपको छठे नंबर पर बैटिंग करने करते हुए दिखाई देंगे। इसके लिए आज वो बैटिंग नहीं किया था, उनका नंबर नहीं आया था। पहली दो मैच में उन्नीस और तेईस रन का स्कोर किया है, लेकिन कल वो आपको टॉप ऑर्डर में ही बैटिंग करवाते हुए दिखेंगे अगर टीम की सिचुएशन सेम रही तो। सागर ठाकुर की बात करूँ तो चौदह मैच खेले हुए जहाँ पर एक सौ बाईस रन है और ग्यारह विकेट भी लिए हुए। पहली मैच में छः रन किए थे तीन पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट नहीं मिला। दूसरी मैच की बात करूँ तो एक ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला। मिलन मिस्त्री की बात करें तो 126 मैच खेले हुए जहाँ पर सोलह रन है, साथ में 176 विकेट हासिल किए हुए हैं। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते प्लस लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते। पहले मैच में बात करूँ तो सोलह रन किए थे जहाँ पर तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, दो विकेट लिए थे। दूसरी मैच की बात करूँ तो इक्कीस रन किए थे जहाँ पर चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर एक विकेट उनको मिला। लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो विकेट कर बैटिंग करवाने का मौका नहीं मिला था। आठवें नंबर पर बैटिंग करवा लेते ऐसे बैटिंग करवाने का मौका नहीं मिला था, लेकिन बॉलिंग करवाते हुए चार ओवर्स किए थे जहाँ पर दो विकेट उनको मिले थे। तो ये हमारे लिए सबसे बेहतर चॉइस होने वाली है। इवन कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप के लिए हमारे पास सबसे बेहतर, सबसे बेस्ट चॉइस हमारे पास रहने वाली है। चिंता गांधी की बात करो तो इक्यावन मैच खेले हुए जहाँ पर 504 रन किए हुए, साथ में 63 विकेट भी लिए हुए हैं। पिछली तीनों ही मैचों में चार चार ओवर्स करवा रहे। पहली मैच में एक विकेट मिला, दूसरी मैच में भी एक विकेट मिला। लास्ट मैच की बात करो तो चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर दो विकेट उनको मिले थे। जय महियाल की बात करो तो ओवरऑल पंद्रह मैच खेले हुए जहाँ पर फिफ्टी सिक्स रन किए हुए, साथ में तेईस विकेट भी लिए हुए हैं। राइट हैंड एंड बैटिंग करवा लेते plus slow left arm orthodox गेंदबाजी करवा लेते, जैसा अपना जाडेजा, रविंद्र जाडेजा जैसे गेंदबाजी करवा लेते उसी स्टाइल में, यानी कि वही टर्न उनको मिल रहा है और वही स्टाइल में वो वहाँ पर बॉलिंग करवा रहे हैं। हर एक मैच में आपको ओवर्स कर, करवाते हुए देखेंगे पहले मैच में दो ओवर्स डाले थे, विकेट नहीं मिली थी। फिर दूसरी और दूसरी मैच में जनता की नज़र नहीं थी उनके ऊपर, यानी कि जनता उनको नहीं लेके जा रही थी। इवन सोलह या सत्रह परसेंटेज का सिलेक्शन था, हमने उनको अपनी टीम में लेके गए थे, हम उनको अपनी टीम में लेके गए थे और वहाँ पर ही वो चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, तीन विकेट लेके आ गए थे और इसके बाद तो जनता इनके ऊपर टूट टूट पड़ी थी। सेवेंटी सेवन परसेंटेज का सिलेक्शन उनके ऊपर हो गया, जहाँ पर तीन ओवर्स की गेंदबाजी की एक ही विकेट मिला। तो ये हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं यार, आ, विकेट ले विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं आपको, आगे भी ये विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। शहबाज पठान की बात करूँ तो चार मैच ओवरऑल खेले जहाँ पर 94 रन किए और साथ में एक विकेट भी लिया हुआ है। जहाँ पर पहली मैच की बात करूँ तो ज़बरदस्त पीटे थे वो, दो पॉइंट तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर पैंतीस रन दे दिए थे, विकेट उनको एक भी नहीं मिला था, बहुत ज़बरदस्त पीटे। इसके बाद दूसरी मैच में भी बहुत ज़बरदस्त पीटे, तीन ही गेंदों की ओवर की वहाँ पर भी बैट्समैनों ने उनको नहीं छोड़ा और तीनों ही गेंदों पर चौके लगा दिए थे, यानी कि तीन, तीन गेंदों में बारह रन दे दिए थे। तो जहाँ पर लास्ट मैच की बात करूँ तो टीम ने उनको प्रमोट किया, टीम ने उनको मौका दिया कुछ करने के लिए, तो उनको शुरुआत में दो ओवर्स दी और दो ओवर्स डेथ ओवर में दी, तो इसका मतलब कि उन्होंने चार ओवर्स पूरी करवाई, लेकिन मैं मानूंगा तब इतना खास परफॉर्मेंस नहीं रहा। बत्तीस रन दिए थे बॉलिंग करवाते हुए। अब बंदा शुरुआत में दो ओवर्स करेगा और डेथ ओवर में दो ओवर्स करेगा तो वहाँ पर एक आधी विकेट लेने का चांसेस तो रहता है, तो ऐसे मान सकते हो कि वो लकीली एक विकेट मिल गई, ऐसा भी मान सकते हो। बाकी बॉलिंग में इतना कुछ परफॉर्मेंस नहीं रहा है, लेकिन अगर टीम ने उनको प्रमोट किया तो उनके पास कुछ एबिलिटी होगी, टीम ने अगर उनको वही एबिलिटी के हिसाब से उनको ये परफॉर्मेंस करने का मौका दिया होगा, तो आप भी अपनी टीम में चाहो तो उनको मौका दे सकते हो। बाकी बात करूँ यहाँ पर बेंच की तो राज ब्रह्मभट्ट को अभी तक एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला, जहाँ पर अठारह मैच वो ऑल ओवर खेले हुए, जहाँ पर तीन सौ इकहत्तर रन है, साथ में सोलह विकेट भी लिए हुए। श्यामल टंडेल दो मैच में खेले थे, जहाँ दोनों ही मैच में फेल रहे थे, एक रन बनाए, इसके बाद जीरो रन बनाए। बाकी ओवरऑल देखने के लिए जाए तो अट्ठाईस मैच खेले हुए, जहाँ पर सात सौ तिहत्तर रन है, साथ में तेरह विकेट भी लिए हुए हैं।
यहाँ पर बात करें चैलेंजर की तो दो मैच खेले हुए, जहाँ पर एक मैच जीता है, एक मैच हारा है। आयुष राय आपको ओपनिंग करवाते हुए देखेंगे। तो ओवरऑल देखने के लिए जाए तो 66 रन किए और जहाँ पर तेरह सौ इठहत्तर रन है और साथ में तीन विकेट भी लिए हुए, लेकिन ये दोनों ही मैच में उन्होंने ओवर्स तो नहीं करवाए, लेकिन बैटिंग करवाते हुए पहले मैच में फेल रहे थे, दो रन ही किए थे, लेकिन दूसरी मैच की बात करो सिक्सटी फोर, चौंसठ रन की चौंसठ रन की पारी खेली थी, बहुत ज़बरदस्त। और यहाँ से ध्रुव पटेल ने भी अस्सी रन की पारी खेली थी। तो दोनों ही ओपनर्स ने एक ज़बरदस्त शुरुआत दी थी और इनका असर क्या हुआ वो हम आगे बात कर ले, आगे बात करते हैं। लेकिन आयुष राय ने दो मैच में दो और चौंसठ रन बनाए हुए। ध्रुव एंड पटेल की बात करूँ तो पहली मैच में पंद्रह किए थे और दूसरी मैच में अस्सी रन का स्कोर किया था। ओवरऑल देखने के लिए जाए तो eighty seven, eighty seven match खेले हुए, जहाँ पर दो हज़ार नौ सौ तिरालीस रन है और साथ में इकतीस विकेट भी हासिल किए हैं। तो पहले मैंने बताया कि दोनों ही ओपनर्स ने ज़बरदस्त पारी खेली थी, तो ज़बरदस्त शुरुआत दी थी अपनी टीम को और वहाँ पर असर क्या हुआ ना कि सेम सिचुएशन जो पहली मैच में मैंने आपको बताया स्टेलियंस के बारे में, वही सेम सिचुएशन यहाँ पर भी हुआ। यहाँ पर भी टीम ने वही प्लेयर्स को प्रमोट किया, यानी कि अभी देखने के लिए जाए तो यशवर्धन सिंह खुद कैप्टन है, तो वो खुद प्रमोट हुए और वन डाउन आ गए हिटिंग करने के लिए। जैसे कि अपने कभी-कभी होता है ना कि जैसे ओपनर्स अपने खेल जाते हैं, जैसे <laughs> रोहित शर्मा और शिखर धवन अगर खेल गए, या रोहित शर्मा और के एल राहुल अगर खेल गए, खेल गए, खेल गए और बीस ओवर की मैच पंद्रह सोलह मैच तक खेल रहे थे, तो लास्ट में फिर जो लोग हिट हिटिंग करते हैं ना उनको भेजते हैं। तो ऐसी ही बात हो गई कि ये खुद प्रमोट हो गए थे। इसके बाद प्रतु, प्र, प्रतीक सालुंका को भी प्रमोट किया। बाकी यशवर्धन सिंह की बात करें तो ये एक कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस हो सकती है आपके लिए। पहली मैच में ग्यारह रन किए थे, साथ में तीन, दो विकेट भी लिए हुए थे, तीन पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी की थी। और दूसरी मैच की बात करें तो छः रन बनाए थे, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर दो विकेट उनको मिले थे। तो लेफ्ट हैंड बैटिंग करवा लेते हैं, प्लस लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी भी करवा लेते हैं और आपको हर एक मैच में विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बात करें तो ये बड़ौदा स्टेट लेवल की टीम की तरफ से भी खेलते हैं, तो अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं। चौथे नंबर पर प्रतीक सालू के बैटिंग करने के लिए आए थे, जहाँ पर पहली मैच में बीस रन किया था, दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच की बात करें तो ग्यारह रन किए थे, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था। तो दोनों ही मैच में उनको विकेट नहीं मिला, लेकिन बैटिंग करवाते हुए ठीक ठाक स्कोर किया हुआ है। यथार्थ गुंचाला की बात करूँ तो छः मैच खेले हुए, जहाँ पर sixty six fifty seven run किए हुए। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो बाकी पिछली दो मैचों की बात करें तो पहले मैच में बाईस रन किया था, दूसरी मैच में दो रन का स्कोर किया था, लेकिन बैट्समैन बहुत ही अच्छा है, टेक्निकल बैट बैट है और काफ़ी अच्छा कुछ स्कोर कर सकता है आपको। अगर इनकी एक दो विकेट जल्दी गिर जाती है ना तो ये बैट्समैन आपको पचास साठ रन तक करके दे सकता है। तो ऐसा टेक्निकल बैट है और उनको चांस मिला तो अच्छा खासा स्कोर करके दे सकता है। प्रतीक गोडादरा की बात करें तो 69 मैच के लिए जहाँ पर ग्यारह सौ अठानवे रन है और साथ में 146 विकेट भी उनके खाते में ऐड है। पिछले दोनों ही मैचों में चार चार ओवर्स करवा रहे हैं और दोनों ही मैचों में एक और दो विकेट लेके आए हुए हैं।
बाकी बैटिंग से इतना कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया। अभिजीत कुमार की बात करूँ तो लास्ट मैच खेलने का मौका मिला था, जहाँ पर दो रन किए थे। ओवरऑल ग्यारह मैच खेले हुए, जहाँ पर तीन सौ अट्ठासी रन है, साथ में तीन विकेट भी लिए हुए। राजीव यादव चार मैच खेले, जहाँ पर एक सौ ग्यारह, एक सौ सत्रह रन है। और लास्ट मैच की बात करें तो चार रन का स्कोर किया था। रियाज दीवान की बात करें तो पहली मैच में विकेट नहीं मिला, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, लेकिन दूसरी मैच की बात करें तो चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर दो विकेट वो लेके आए थे। ओवरऑल बात करें तो दस मैच में पच्चीस विकेट है, साथ में दो सौ इकतीस रन भी है। तो राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं, plus right arm leg break bowling करवा लेते हैं, तो आपको विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। यहाँ पर बात करें जैनिल भट्ट की, तो ओवरऑल आप देख सकते हो कि नवासी मैच खेले हुए जहाँ पर छः सौ बारह रन किए हुए, साथ में एक सौ इकहत्तर विकेट भी लिए हुए। तो दोनों ही मैच में चार चार ओवर्स पूरी करवाई, पहले मैच में विकेट नहीं मिला और साथ में नौ रन के बैटिंग करवाते हुए। तो एक बात बोलूँ ना, पहली मैच में ये हमारे कैप्टन थे, लेकिन परफॉर्मेंस नहीं दिया बराबर। दूसरी मैच में भी हमारे कैप्टन रहे <laughs> कैप्टन थे, जहाँ पर चार ओवर्स की गेंदबाजी की, एक विकेट मिला और एक दो कैचिंग करके अच्छे खासे पॉइंट जनरेट करके दिए थे हमको। बाकी बात करें आज की मैच की, तो आज की मैच में भी हमारे कैप्टन या वाइस कैप्टन जैनिल भट्ट रहने वाले हैं। तो ये मैं एक रिस्क ले रहा हूँ और आपको मैं अपनी तरफ से सेफ कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की चॉइस दे दूंगा। जयपाल चढ़ की बात करें तो पहले मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था। दूसरी मैच की बात करें तो तीन ओवर की गेंदबाजी की एक बार फिर से, जहाँ पर एक विकेट उनको मिला। बाकी ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो चौपन मैच खेले हुए, जहाँ पर सिक्स फिफ्टी नाइन रन किए हुए, साथ में सिक्सटी सिक्स विकेट भी उनके खाते में ऐड है। यहाँ पर बेंच की बात करें तो अंश पी पटेल मिल जाएंगे आपको, जहाँ पर चार ओवर की, चार मैच खेले हुए, जहाँ पर पाँच सौ अड़तीस रन किए हुए, साथ में बारह विकेट भी लिए हुए। जय चढ़ की, जय चावड़ा की बात करें तो बयालीस मैच में छः एट्टी सेवन विकेट से सिक्स नाइन्टी एट रन है, तो इनको टीम कभी भी मौका दे सकती है। ये हमारी, ये हमको नोटिस करके चलना है। केयूर काले की बात करें तो अट्ठाईस मैच में बयालीस विकेट है, साथ में एक सौ अड़तालीस रन बनाए हुए ओवरऑल की स्टेट्स की बात करें तो। तो चलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम पर एक बार नज़र कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैं आर ठाकुर को लेके जाऊंगा। आप अगर चाहे तो ए राय को भी लेके जा सकते हो। दोनों ने अच्छी बैटिंग की है लास्ट मैच में। लास्ट मैच में दोनों ही अच्छे ने, दोनों ने ही अच्छी बैटिंग की है, तो दोनों में से किसी एक विकेट कीपर को लेना चाहे तो ले सकते हो। इवन आप चाहो तो दोनों ही विकेट कीपर को ले सकते हो। अगर दोनों ही विकेट कीपर को आप लोगे तो वहाँ पर आपको एक बॉलर्स कम लेना पड़ेगा या फिर एक ऑलराउंडर्स कम लेना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ से एक ही विकेट कीपर लेके जा, जा रहा हूँ, जहाँ पर मैं आर ठाकुर के साथ जाऊँगा। बाकी वाई रमी बहुत नीचे बैटिंग करवा लेते हैं और उतना भी इतने मैचों में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं अभी तक। पहली बैटिंग सेक्शन की बात करें तो एम पटेल हमारी टीम में रहने वाले हैं, मानव पटेल, जिनको कि आज बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था, लेकिन आगे वो बैटिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। आज की सिचुएशन ऐसी थी कि वो बैटिंग करवाने के लिए नहीं आए थे। बाकी बात करें तो डी एन पटेल हमारी टीम में रहने वाले हैं, उनको हम लेके जाएंगे। उन्होंने भी लास्ट मैच में मैच में वो धाकड़ बल्लेबाजी कर, करके आए हुए हैं। और यहाँ से रोशन पटेल हमारी टीम में रहने वाले हैं। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से मैंने जैनिल भट्ट को लेके जा रहा हूँ, ये मेरे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ से मानव मिस्त्री और यहाँ से हर्ष कतरमल को मैं लेके जाऊंगा। तो ये कुछ तीनों ही ऑलराउंडर को मैं लेके जा रहा हूँ। आप अगर चाहे तो यहाँ से पी सालों को मौका दे सकते हो, लेकिन मेरे, मुझे इतने कुछ खास नहीं लगे। तो यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में से मैं सी गांधी को लेके जाऊँगा, यहाँ से पी गोडारा, यहाँ से वाई सिंह और यहाँ से जे महियाल को मैं लेके जाऊँगा। आप क्या कर सकते हो ना, यहाँ से जे चढ़ को मौका देना चाहो तो दे सकते हो, दोनों ही मैच में बंदा विकेट लेके आ रहा है। बाकी एस पठान ने लास्ट मैच में चार ओवर्स पूरी की थी, इससे पहले दोनों ही मैच में उन्होंने निराश किया था, काफ़ी पीटे थे पीटे थे वो कल के मैच में भी पीटे थे, लेकिन एक विकेट उनको मिला था, पहली दो मैच में विकेट नहीं मिला था। तो आप अगर चाहे तो अपने हिसाब से एक रिस्क के तौर पर उनको लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी एस ठाकुर इतने कुछ खास नहीं रहने वाले, और यहाँ से आर दीवान भी, रियाज दीवान भी लास्ट मैच में विकेट लेके आ रहे हैं, तो उनको भी अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। तो यहाँ से कैप्टनशिप दी हुई है मैंने जैनिल भट्ट को और वाइस कैप्टनशिप दी हुई है यहाँ से मानव मिस्त्री को। ये बहुत ही रिस्की होने वाला है। आपको अगर सेफ जाना है तो यहाँ आप यहाँ से कैप्टनशिप दे सकते हो वाई सिंह को और वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो यहाँ पे मानव मिस्त्री को। तो ये आपके लिए सेफ रहने वाले हैं। लेकिन यार ये मेरी ना डेमो टीम है और इसमें फाइनल लाइनअप के बाद आपको काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए देखेंगे। तो आपको सिंपली फाइनल टीम के लिए telegram channel ज्वाइन कर लेना है और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया हुआ है, प्लस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधे जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा telegram channel मिल जाएगा, तो आपको उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और हो सके तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि यार आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरी वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो। जय हिंद, जय भारत।